फ्रिंड्स मैं बॉडी बिल्डिंग का रॉ नॉलेज आपके सामने लाता हूं मेरे क्लाइंट पर कौन सा मेडिसिन क्या रिजल्ट दे रहा है आपको प्रैक्टिकल अपने नॉलेज बताता हूं जो आइधिंक इंडिया में सारा बुकिश या फिर जो गूगल वगरा में करो और चैनल को सब्सक्राइब करो मैं इस वीडियो में आपको एक बहुत ही एहम टॉपिक के बारे में बताओंगा जो आप करते हो कभी ना कभी आपने बॉडी बिल्डिंग के लाइन में किया होगा लेकिन आप उसको नजर अंदास करते हो और आपको समझ में नहीं आता हो तो इसका बहुत बड़ा साइड एफेक्ट आपको हो सकता है आप किसी भी अनबोलिक स्टेरोड को प्री लोड मतलब के सिरिंग में एक दो दिन तक सेफ करके रख सकते हो क्या या नहीं रख सकते हो आप नहीं रख सकते हो क्योंकि जो अनबोलिक स्टेरोड होता है इसमे तो आपके सिरिंज है उसके रबर जो प्लेंजर होता है उसके रबर से रियाट करता है और जब आप इंजक्ट करते हो तो यह पाटिकुलेट आपके मसल में जा सकता है और आपको एफसे हो गई होगा एंड अदर सारे हेल्थ हैजर्ट भी हो सकते है तो आप ध्यान रखना के प्री लोड किसी भी सिरिंज में आप दो तीन मिनट से ना करना भले ही आप विंस्ट्रॉल कर रहे हो वाटर बेस या फिर आप ओल बेस कर रहे हो इसमें होता है सॉल्वेंट और पो सॉल्वेंट बेंजाइल एलकोहल बेंजाइल बेंजाइल जो प्लास्टिक से रियाट करता है एंड वह आप पार्टिकुलेट ओयल के साथ अपने बॉड़ी में इंजेक्ट कर सकते हो तो फ्रेंड इस वीडियो को बनाने का एक मकसद यह था कि आपको एक नॉलेज दे सकूंके प्री लोड करके कभी भी स्र अपने पार्टिकुलेट प्लास्टिक और प्लेंजर का आपके सकता है और बहुत सारे प्राब्लम कर सकते है रधर दन अपस्स तो होगई होगा और उसके बाद पर आपको ऑपरेशन करा कर पसिंग जो तो निकालना पड़ेगा तो बहुत ज्यादा अपको मैं उस्तों करन करना पड़ेगा तो डैट इस दियर फ्रेंड मैंने अपको बताया के प्री लोड करना अनबोलिक इस्टेरोड का सॉलीशन काफी जाए डेंजर रहे इसको अपने ध्यान में रखना एक छोटा सा मैसेज था लेकिन काफी एंधा अगर वीडियो चलता है तो लिए को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना और जो रेट बढ़न निकल गया उसको भी तक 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 जरूद बाना